हेलो एवरीवन, METAMORPHOSIS में फिर से स्वागत है। और आज जो वीडियो मैं लेके आया हूँ उसका टॉपिक सीधे सीधे टेक्स्ट रिलेटेड होने वाला है, जो लेक्चरर में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। लेक्चरर में virginia woolf जो राइटर हैं उनका एक बहुत शानदार टेक्स्ट जिसमें से क्वेश्चन आने के पूरे चांसेस हैं, ORLANDO। ORLANDO की समरी और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको सामने लेके आया हूँ। बहुत ध्यान से आप इस समरी को कीजिएगा, मैंने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इससे निकाले हैं और समरी भी बता रहा हूँ, उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताऊंगा, तो आप जुड़े रहिएगा और लास्ट तक इसे ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ज़रा सी चूक में आप कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को मिस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं टेक्स्ट ORLANDO और ORLANDO में क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। देखिए, ORLANDO एक ऐसा नॉवल है जिसे virginia woolf का एक बहुत एक्सपेरिमेंटल नॉवल कह सकते हैं। ये कई लेयर्स को अपने अंदर जो है समाहित करता है। एक और जहां ये एक व्यक्ति के जेंडर चेंज हो जाने को दिखाता है स्टोरी में, वहीं फेमिनिज्म का एक इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट माना जाता है, क्योंकि इसमें virginia woolf जहां एक मेल को फीमेल में ट्रांसफॉर्म होता दिखाती है, वहीं फेमिनिज्म की इस बात को भी जोर देती प्रतीत होती है, जहां इस बात पर दावा किया जाता है कि एक मेल के अंदर अगर फीमेल और मेल दोनों हैं, बराबर हैं, तो वो इमोशंस और बैलेंस साइकोलॉजी को दिखाता है। और फेमिनिज्म में उसको एक बहुत अच्छा एस्पेक्ट माना जाता है, जो कभी हम बात करेंगे। और गाइनो जो है क्रिटिसिज्म जो था वो कैसे एंड्रो क्रिटिसिज्म इस पे परिवर्तित होता है, इसकी भी बात करते हैं। खैर चलते हैं ORLANDO, जो 1928 में पब्लिश हुआ virginia woolf के द्वारा। एंड ये ORLANDO एक जो मेंबर था एक नोबल फैमिली का, उसकी कहानी बताती है। और ये कहानी है, नोट कीजिएगा, सिक्सटीन सेंचुरी इंग्लैंड से शुरू होती है कहानी, क्योंकि कम से कम 400 साल के लगभग कहानी चलती है। तो ये इसकी उम्र इतनी दिखाई गई है इसमें, तो सिक्सटीन सेंचुरी इंग्लैंड में ये शुरू हुई है। और तब लगभग एक कह सकते हैं कि ORLANDO जो है सोलहवीं शताब्दी से शुरू करके यहाँ लगभग मॉडर्न पीरियड पूरे virginia woolf के नॉवल छपने तक और ये सब 1928 तक पूरा दिखाते हैं। ठीक है, अब इस पूरी चीज़ की वजह से इस नॉवल को एक शानदार कमेंट मिला है। वो कमेंट किसने किया है ये आ सकता है, तो नोट कीजिएगा कि ऑथर जेनेट विंटरसन, जेनेट विंटरसन कहती हैं ORLANDO को, वो पुकारती हैं, क्या एक नाम देती हैं, एक फ्रेज से वो पुकारती हैं, the first trans novel in English. तो Orlando is the first trans novel in English है, जो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये इसको आप नोट कीजिएगा। जो टाइटल कैरेक्टर है वो बेसिकली ORLANDO, वो वुल्फ के अपनी एक फ्रेंड और एक तरीके से लवर भी थी। वो एक तरीके से आप लेस्बियन रिलेशनशिप समझ सकते हैं, तो लवर भी थी जिसका नाम था वीटा सेक्विले वेस्ट।
उसके एक्सपीरियंसेस पे आधारित है। वीटा सैक्विले वेस्ट खुद में एक नॉवलिस्ट थी, पोएट थी, जर्नलिस्ट थी और उसने एक दर्जन से ज़्यादा किताबें, कलेक्शन ऑफ पोएट्री, तेरह नॉवल और पता नहीं क्या क्या लिखा था। तो वीटा ने ORLANDO की जो बायोग्राफिकल डिटेल्स थी वो शेयर की थी, many biographical details with Orlando. कैसे कि वीटा के साथ जो जो बीता था वो ORLANDO के साथ बीता हुआ दिखाते हैं। तो ORLANDO की स्टोरी को वीटा की स्टोरी, एक्चुअली वीटा ने जो स्टोरी शेयर की वो कहीं ना कहीं दोनों में कॉमन एलिमेंट है। तो ORLANDO एक्चुअली उसकी स्टोरी से इंस्पायर्ड है। मैं आपको यहाँ पर ये बता दूं कि वीटा एक बहुत बड़ी प्रॉपर्टी की हकदार भी थी और सिर्फ उसे इस प्रॉपर्टी में इसलिए हिस्सा नहीं मिला वीटा सैक्विले वेस्ट को क्योंकि वो जेंडर वाइज फीमेल थी एंड फीमेल को वो नहीं मिल रहा था। तो ये सारी चीज़ें जो जेंडर डिफरेंस है और इन सब चीज़ों को ये ORLANDO बहुत ही प्रमुख तरीके से उभारता है। तो ये जेंडर स्विचिंग इसीलिए virginia woolf ने एक मीन या एक माध्यम बनाया है इस स्टोरी को ज़्यादा प्रमुखता से उभारने के लिए। तो वीटा की जो ये स्टेट था जो उसका कभी नहीं हो पाया, उसका फैमिली होम था जिसका नाम था नोल, के एन ओ एल ई। तो के एन ओ एल ई नाम से कभी पूछा गया तो उसके उस स्टेट का नाम था जो उसकी प्रॉपर्टी नहीं बन पाई, सिर्फ जेंडर इसके आड़े आ गया था। तो ये नॉवल जब स्टार्ट होती है तो ये नॉवल भी एक ORLANDO की स्टोरी बताती है सोलह की एज से, जो कि सिक्सटीन सेंचुरी में होता है, और जब वो छत्तीस की एज तक पहुंचता है और तब उन्नीस सौ अट्ठाईस हो जाता है। अपने आप में कुछ कैलकुलेशन वाइज टेक्निकली बड़ा अजीब सा लगता है कि सोलह से छत्तीस सिर्फ इतनी कम एज और उन्नीस सौ अट्ठाईस, लेकिन वो क्यों होता है वो सब आपको पता चलेगा क्योंकि इसमें कुछ ऐसे एलिमेंट यूज किए गए। नॉवल का आप नोट कीजिएगा, पूरा नरेशन जो कहानी सुना रहा है वो एक अननेम्ड नरेटर है। It is narrated by unnamed narrator, और पूरी जो स्टोरी है वो एक अननेम्ड नरेटर ही सुनाता है जिसका नाम आपको कभी भी पता नहीं चलता। अब मैं थोड़ा समरी को ब्रीफ कर दूं कि ORLANDO एलिजाबेथ को बहुत पसंद आ जाता है एक घटना के दौरान जब वो वहाँ विजिट करती है और उसको अपने दरबार में बुला के अपना पेज बना देती है। पेज इज ए डेजिग्नेशन, ठीक है। और वहाँ पर वो बेसिकली एलिजाबेथ का सबसे ख़ास हो जाता है, ठीक है, और उसका फेवरेट भी बन जाता है। लेकिन उसकी रिलेशनशिप जल्दी एलिजाबेथ से टूट जाती है जब एलिजाबेथ उसको एक लड़की को किस करते हुए देख लेती है। बेसिकली यहाँ पर virginia woolf ने एक एनालिसिस करने पर क्रिटिक ये भी कहते हैं कि ये भी उभारने की कोशिश की है कि एलिजाबेथ को आप दोनों तरीके से एनालाइज कर सकते हैं, या तो एलिजाबेथ उससे बहुत प्यार करती थी, दे बोथ वर इन्वॉल्व, या they both were intimately involve also, otherwise इतना जेलस कोई नहीं फील करता। ये क्रिटिक्स कहते हैं जब हम इसके क्रिटिसिज्म पे जाते हैं। खैर, तो इसमें जब एलिजाबेथ उसको उससे हटा देती है पेज से, तो अब ORLANDO जो है बाद में वहाँ से चला जाता है, तो ORLANDO एक रशियन प्रिंसेस जिसका नाम साशा होता है उसके साथ इन्वॉल्व हो जाता है लव अफेयर में। अब वो साशा को बहुत प्यार करता है, लेकिन साशा अनफेथफुल निकलती है और एक दिन जो है वो लंदन में जब नदी, टेम्स नदी होती है, वहाँ से एक जहाज़ निकलते देखता है, उसके साथ एक दूसरा लड़का होता है और वो किसी और के साथ इन्वॉल्व होती है और वो रशिया को डिपार्ट कर जाती है। जब पूरा एक तरीके से एक ग्रेट फ्रॉस्ट हुआ था इंग्लैंड में, वहाँ पर सारी झील जम गई थी और लंदन की नदी भी जम गई थी, टेम्स नदी। तो ये दिखाया गया है कि इधर नदी पिघल रही है, उधर जहाज़ निकल रहा है, उसके बोर्ड पे ये खड़ी हुई है और उनको जाता हुआ ये ORLANDO दूर से देख रहा है। एंड ये ORLANDO पूरी तरह ब्रेक हो जाता है क्योंकि ही use to love Sasha a lot. उसके बाद ORLANDO सोचता है कि अब मुझे अपना एक करियर बनाना चाहिए पोएट की तरह। मैं आपको यहाँ पर ये बताना भूल गया कि ORLANDO का जो पहला प्यार है वो राइटिंग है। वो नॉवल भी लिखता है, वो स्टोरीज, वो पोएम भी लिखता है, उसका इंटरेस्ट है और पहला प्यार उसका सिर्फ राइटिंग है। और एक राइटिंग उसकी जीवन का सपना है जिसका नाम है द ओक ट्री। नोट कर लीजिएगा, इसका बहुत बड़ा महत्व है क्योंकि सिंबॉलिकल भी है। द ओक ट्री नाम की कविता को ये बचपन से पूरा करना चाहता है और लगातार इस पर काम कर रहा है और कई सालों पहले इसने रोक दी थी कविता। तो ये सोचता है क्यों ना अब इस कविता को पूरा किया जाए और उस समय मिलता है एक बहुत बड़े ऑथर निकोलस ग्रीन से उस समय, और निकोलस ग्रीन से इस होप में मिलता है कि वो उसकी चीज़ों को एनालाइज करके उसको गाइड करेगा, उसके लिटरेरी करियर को आगे बढ़ाने में मदद करेगा। निकोलस ग्रीन उस समय मार्लो और शेक्सपियर की बहुत बुराई करता है और कहता है कि ये लोग फालतू लिख रहे हैं और ग्रीक लिटरेचर के सामने एलिजाबेथन लिटरेचर कुछ भी नहीं है। तो एक रेफरेंस शेक्सपियर और मार्लो का आता है, वो अगर कहीं आया तो निकोलस ग्रीन के थ्रू आता है। और उसके अलावा निकोलस ग्रीन ORLANDO की चीज़ों को पढ़ता है और उसकी तारीफ भी करता है, लेकिन बाद में वो भी उसको धोखा देता है। बाद में वो उसके एक वर्क की पैरोडी कर देता है, पैरोडी यानी उसकी हंसी उड़ाता है। अब अगर आप मुझसे पूछें कि वो वर्क कौन सा है, तो वो सारी चीज़ें मैंने कुछ important notes, extra important note बनाए हैं इसके बाद, जिसको मैं इसके बाद आपको बताऊंगा। लेकिन आप याद रखिएगा एक वर्क है ORLANDO का जिसकी वो जाके पैरोडी करता है, पहले उसकी दोस्ती करता है और फिर बाद में पैरोडी करता है, उसकी मजाक उड़ाता है। सेवनटीन सेंचुरी में किंग चार्ल्स सेकेंड ORLANDO को अपॉइंट कर देता है एम्बेसडर कॉन्स्टेंटिनोपल में। आपने सुना होगा कॉन्स्टेंटिनोपल वही जगह जिसको मोहम्मद सेकंड ने जो है छीन लिया था बाद में, और हेजिया सोफिया उसके कब्जे में आ गई थी, जो वहाँ की सबसे शानदार इमारत है। तो कस्तूतुनिया राज्य भी कहते हैं, कस्तूतुनिया का अंत जो आज के दौर पर इस्तानबुल माना जाता है, जहाँ की बिल्लियाँ पूरी दुनिया भर में फेमस हैं, वहाँ वैरायटी ऑफ ब्रीड्स मिलती हैं कैट्स की। तो वहाँ चला जाता है और जब वो एम्बेसडर बन जाता है तो उसको एक तरीके से वहाँ पर ड्यूकहुड भी मिलता है, उसको वहाँ पर ड्यूक भी बनाया जाता है और उसका सम्मान होता है। तो उसमें एक बहुत बड़ी पार्टी होती है। उस पार्टी के दौरान थोड़ा वायलेंस हो जाता है और सिविल अनरेस्ट हो जाता है शहर में, तो कई एक लोग मारे जाते हैं। ORLANDO को नींद आ जाती है और वो सो जाता है और लोग उसे मरा हुआ सोच लेते हैं। जब फाइनली वो उठता है तो वो देखता है कि वो पूरी तरह एक वुमेन में ट्रांसफ़र हो चुका है, ट्रांसफॉर्म हो चुका है। और ये चेंज बड़ा मिस्टीरियस होता है और ORLANDO को बड़ी डिफ़िकल्टी होती है इसको एक्सेप्ट करने में। तो ORLANDO को डिफ़िकल्टी इसलिए भी होती है क्योंकि यहाँ पर virginia woolf एक बहुत शानदार चीज़ को उभारती है, वो फेमिनिज्म के एलिमेंट लाती है कि उसको जो कपड़े पहनने हैं अब लेडीज़ के पहनने हैं और स्टॉकिंग्स पहननी है, what is the difference in going with like a male and what is the difference when you wear a petticoat and this everything is described. So Virginia Woolf ये बताती है कि जेंडर स्विचिंग एक्चुअली चेहरे या फिजिकल अपीयरेंस से नहीं होती है, सोसाइटी उसे क्लोथ वाइज देखती है। ORLANDO खुद इसको फील करता है, वो जब लड़की बन जाता है तब भी वो कभी लड़के के क्लोथ पहनता तो लोग उसे लड़का सोचते हैं और लड़की के पहनता तो लड़की। Switching of the gender is there. तो अब virginia woolf इससे बहुत बड़े स्कोप को खींचना चाह रही है फेमिनिज्म के। तो ORLANDO कॉन्स्टेंटिनोपल के बाद वहाँ से चला जाता है और ORLANDO एक रोमानी ट्राइब्स होती हैं उनके साथ ट्रेवल करता है, उनके साथ ही थोड़े वक्त गुजारता है। और रोमानी बेसिकली जिप्सीज लोग होते हैं जो बंजारे टाइप के होते हैं, उनकी अपब्रिंगिंग बिल्कुल अलग तरीके से हुई होती है और इसकी अलग, तो दोनों में ट्यूनिंग नहीं बैठती और वो लोग इसको अपने ग्रुप से अलग कर देते हैं। फिर से वो इंग्लैंड आता है, ORLANDO अपनी हाई सोसाइटी को ज्वाइन करता है और कभी वो मैन बन के रोल अदा करता है, कभी वुमेन की तरह अपने को प्रेजेंट करता है, जैसे मैंने अभी बता दिया। वो लिटरेरी सर्कल्स में भी जाता है और वो बड़े-बड़े पोइट्स के साथ बैठता है। अब एक क्वेश्चन ये आएगा, वो कौन-कौन से पोइट्स का जिक्र है जिनके साथ हो जाता है, तो आप लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। अलेक्जेंडर पोप का जिक्र है, निक ग्रीन का है। अनफॉर्चुनेटली ORLANDO जो है अपनी फैमिली प्रॉपर्टी को चैलेंज करता है और वो अपनी प्रॉपर्टी लेना चाहता है, लेकिन अब वही वाली सिचुएशन आ गई जो वीटा सेकविले की थी कि अब वो लड़की बदल चुका है तो उसको प्रॉपर्टी नहीं मिलती वो जो इनहेरिट करता है। बाद में वो एक केस फाइल करता है और इस तरीके से बहुत सारा टाइम वो उस पर बर्बाद करता है, लेकिन वो कितना एग्जॉस्ट हो जाता है उस काम को करने में और वो स्ट्रगल करता है। इसी समय ORLANDO जो है एक समुद्र के कैप्टन मार्माड्यूक बॉन्थ्रॉप से मिलता है, जिसका नाम शेल है क्योंकि उसका पूरा नाम है मार्माड्यूक बॉन्थ्रॉप शेलमरडाइन।
अब ये दोनों थोड़ा दोस्त बन जाते हैं, तो इन दोनों को ये पता चलता है कि ये दोनों लोग अपने जेंडर स्विच करके आए, जेंडर नॉन कन्फर्मिंग है। शेल भी कभी लड़की था तो अब लड़का हो गया है। ORLANDO और शेल के दोनों की जो ट्यूनिंग है वो एक सी है, तो ORLANDO को बहुत अच्छा लगता है शेल के साथ, शेल और वो मैरी कर लेते हैं। उनकी मैरिज बहुत सक्सेसफुल रहती है क्योंकि वो दोनों लड़का और लड़की दोनों चीज़ों को स्विच करके दोनों चीज़ों को फील कर चुके होते हैं। शेल जो है वो सी कैप्टन है और उस जहाज पे लंबी लंबी यात्राओं पे रहता है और ORLANDO घर में ही रहती है। तो बेसिकली अब ORLANDO शी है, क्योंकि और क्योंकि शेल कभी शी रह चुका है तो दोनों के बीच में बॉन्डिंग शी की तरह ही रहती है एक तरीके से। तो विक्टोरियन एरा में ORLANDO फाइनली, अब ये इतने लंबे टाइम से ये दिखाते हैं कि स्ट्रेचिंग हो गई, 1920 आ गया है, कहाँ विक्टोरियन इंग्लैंड आ गया है, वहाँ से होते होते एलिजाबेथन एज से। इसी साल क्योंकि ORLANDO भी लिखी थी इसने, लास्ट में दिखाते हैं कि फाइनली ORLANDO एक मॉल में जाता है, तो मॉल पे वहाँ उसको अचानक से सारी मेमोरीज आने लगती हैं। उसको साशा की बहुत याद आती है, उसको जाते हुए दिखती है, तो सारा सामान वामान छोड़ के, लिस्ट छोड़ के वो दौड़ के अपने जो इनहेरिटेड वाला हाउस होता है वहाँ जाता है, वहाँ खाली कमरे देखता है, बेसिकली देखती है कह सकते हैं हम, क्योंकि अब वो शी है, और उसको सारी चीज़ें बहुत ही नॉस्टैल्जिक लगती हैं। उस कमरे में कितनी बार लोगों का आना जाना था, क्वींस आई थी, कैसे था, वो सब याद आने लगता है। तो वो दौड़ के अपनी द ओक ट्री वाली बुक लेके जाता है और फाइनली एक ओक का पेड़ होता है जहाँ पर उसको सबसे पहली बार ये आइडिया आया होता है कि ओक ट्री नाम की एक बुक लिखनी। उस ओक के पेड़ के नीचे ही अपनी बुक को जो है रख देता है, वहीं चढ़ा देता है समझिए एक तरीके से फाइनल सीन में। और तभी ये ऊपर देखता है तो इसका जो हस्बैंड होता है वो शेल, वो ऊपर जहाज एरोप्लेन लेके जा रहा होता है, तो ये उसे हेयर कह के वो इशारा करती है बेसिकली ORLANDO। तो वो एरोप्लेन से बाहर जो है लीप आउट करता है उसे ज्वाइन करने के लिए बेसिकली। और जब वो लीप आउट करता है तो दिखाते हैं कि एक गीज या एक गूज वहाँ से उसके सर के ऊपर से उड़ते हुए जाती है। और फिर ORLANDO के कुछ लास्ट शब्द होते हैं, वो अभी मैं आपको स्पेशल नोट्स में बताऊंगा। तो इस तरीके से कहानी यहाँ पे ख़त्म होती है उन लास्ट शब्दों के साथ। तो लास्ट शब्द यही होते हैं, तो कहता है the wild goose and then the twelfth stroke of midnight, और रात के बारह बजते हैं। और Thursday the eleventh of October 1928, date याद रखिएगा इलेवेंथ अक्टूबर 1928 में नॉवल ख़त्म होती है। तो लास्ट वर्ड है the wild goose, the wild goose, ठीक है। और इस तरीके से एंड होता है नॉवल का। कुछ और इंपॉर्टेंट मैंने कहा था सिग्निफिकेंट पॉइंट जो बताऊंगा उसको आप नोट कीजिएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक तो ये है कि साशा से पहले भी ORLANDO एक लेडी से इन्वॉल्व होता है जिसका नाम होता है लेडी मार्गरेट या यूफ्रोसिन, वो भी इसको धोखा देती है। और जब ये 18 जून को जब ORLANDO को साशा छोड़ के चले जाती है तो 18 जून होता है, याद रखिएगा, और उसमें ये पूरा एक हफ्ते तक सोता रहता है, डिप्रेस और डिजेक्टेड उसमें। और जिस वर्क की ORLANDO की हंसी उड़ाते हुए पैरोडी ग्रीन लिखता है, उस वर्क का नाम होता है, ORLANDO का एक प्ले होता है जिसका नाम होता है द डेथ ऑफ हरक्यूलिस। ये भी नोट कीजिएगा, द डेथ ऑफ हरक्यूलिस। और उसके अलावा ये जब अम्बेसडर बन जाता है, इसको ड्यूकडम मिलता है, तो एक सर एड्रियन स्क्रोपे होते हैं, Adrian A D R I N Scrope S C R O P, वो इसको नोबिलिटी जो है पूरा और ड्यूकडम जो है प्रदान करते हैं, एक ये ध्यान रखिएगा। और उसके अलावा ORLANDO जब ये रोमानी लोगों के साथ इन्वॉल्व हो जाता है और बाद में जब लोगों को पता चलता है कि ORLANDO की एक मैरिज की डीड मिलती है जो जिप्सी वुमेन जिस डांसर होती है जिसका नाम होता है Rosita Pepita, R O S I T A, और पेपिटा है P E P I T A, कि इसके साथ इसकी शादी हो चुकी थी, ये भी वहाँ लोगों को पता चलता है। और वो पूरा एक हफ्ता सो के जब सातवें दिन उठता है, जब वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है, ठीक है। और उसके अलावा मैंने आपको बता दिया अलेक्जेंडर पोप वगैरह से ORLANDO मिलता है। और इसके अलावा ORLANDO का एक बेबी भी बॉर्न होता है, वो 20 मार्च को थ्री ओ क्लॉक में, baby is born on twentieth March three o'clock in the morning. एक मिडवाइफ होती है, ORLANDO को बुलाती है और उसके बेबी को हैंड ओवर करती है। वो एक बहुत फाइन बॉय होता है। उसके अलावा जब पूरा मॉडर्न एज में दिखाते हैं तो अचानक दिखाते हैं कि सारी दुनिया बदल चुकी है, ORLANDO अब कार चला सकता है। और वो जब एकदम से दुनिया बदलती है तो वो 10 ए एम अक्टूबर 11 1920 होता है बेसिकली। और लास्ट में जो है ORLANDO जब पेड़ पे जो है अपनी किताब को द ओक ट्री पे चढ़ा देता है, तो ORLANDO जब जहाज में ऊपर शेल को देखता है तो कहता है हेयर शेल हेयर, और इशारा करता है, तब शेल लीप आउट करता है एरोप्लेन से। तो इस तरीके से ये ORLANDO की पूरी समरी थी और इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट थे। और भी जो कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं वो अभी एक वीडियो में नहीं हो सकते। अगली वीडियो में मैं थोड़ा सा छोटी वीडियो होगी, उसमें मैं ORLANDO के बारे में थीम, सिंबल और किस तरीके के सिंबल यूज़ किए गए हैं, उनका क्या मीनिंग है ज़रूर बताऊंगा। तो देखते रहिएगा, जाइएगा मत, चाहे वो नेट वाले हों चाहे लेक्चर वाले, इस वीडियो से उन्हें बहुत हेल्प मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो कीजिए, बने रहिए, नए बैच हैं उनको ज्वाइन कीजिए। तब तक के लिए आप सभी का जो है बहुत बहुत धन्यवाद। And you all are my inspiration, and please keep on liking and subscribing my video. Thank you, have a nice day.